तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं एक्सरसाइज 8.1। तो इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करने के पहले आप लोग को बोलना चाहूँगी कि आप सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट वाला वीडियो देखिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले उस वीडियो को देखिए, उसके बाद आप यहाँ पे आओगे ना तो आपको सम्स बहुत ही आसान लगेंगे, बिल्कुल भी ये डिफिकल्ट नहीं लगेगा, ठीक है। तो आई होप कि आप सभी लोगों ने बेसिक कंसेप्ट वाला वीडियो जरूर देखा होगा। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। तो देखो ये है आपका पहला क्वेश्चन। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, एग्जामिन द continuity of, यानी कि ये जो यहाँ पे फंक्शंस दिए गए हैं ना, आपको चेक करना है ये कंटिन्यूअस है कि नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहला वाला। ये देखो ये आपका फंक्शन है f of x is equal to x cube plus two x square minus x minus two, ठीक है। हमें इसकी continuity चेक करनी है at x is equal to minus two, ठीक है। तो आप ध्यान से समझिएगा, इस फंक्शन को जरा पहचानिए, कौन सा फंक्शन है ये, देखिए बताइए कौन सा फंक्शन है। फंक्शन चैप्टर में सीखा था ना, पॉलिनोमियल फंक्शन है। ये कैसा फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन है। और मैंने आपको क्या बताया था बेसिक कंसेप्ट वाले वीडियो में कि पॉलिनोमियल फंक्शन क्या होता है, कंटिन्यूअस ही होता है, ठीक है। मतलब आपको वहां पे चेक करने की जरूरत नहीं, left hand limit right hand limit ऐसा कुछ भी फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं। आपको ऐसे पॉलिनोमियल फंक्शन दिखाना तो सीधे सीधे लिख दो कि since it is a polynomial function so therefore it is a continuous function, क्योंकि पॉलिनोमियल फंक्शन जो होता है ना वो एवरी रियल वैल्यू जो होता है, मतलब रियल वैल्यू के हर एक पॉइंट पे क्या होता है, वो कंटिन्यूअस ही होता है। समझ में आ रही है कि नहीं? जैसे रियल नंबर में से कोई भी आप ले लो, one two three four minus one zero कुछ भी ले लो, ठीक है। रियल नंबर्स में से कोई भी नंबर ले लो, हर एक पॉइंट पे वो क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। और यहाँ पे क्या है, x is equal to minus two, minus two real number में ही आता है ना, मतलब ये जो पॉलिनोमियल है ये क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस फंक्शन हो जाएगा। तो चलिए अभी हम लोग लिखते हैं, यहाँ पे क्या लिखेंगे कि यहाँ पे आपको लिख करके दिखाना पड़ेगा ना, ऐसे तो आप समझ गए, लेकिन दिखाओगे तब तो आपको मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ पे लिखिएगा कि here f of x is a polynomial function. ये क्या है, पॉलिनोमियल फंक्शन है, polynomial function and hence, hence it is continuous, it is continuous for all x belonging to R। यानी ये हर एक रियल नंबर पे क्या होगा, हर एक पॉइंट पे, अ, क्या होगा, कंटिन्यूअस ही होगा। तो वही हमने यहाँ पे, अ, जो मतलब क्या था, जो स्टेटमेंट था वो हमने लिख दिया है। तो अब आप यहाँ पे लिखिएगा कि therefore f of x is a continuous function. F of x मतलब ये जो फंक्शन गिवन है ये क्या हो गया, कंटिन्यूअस फंक्शन। बस इतना ही करना था, ठीक है, कंटिन्यूअस फंक्शन।
चलिए फर्स्ट का फर्स्ट सब क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया, अब सेकंड की बारी है। अब इसको भी जरा देखो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, f of x is equal to x square minus nine upon x minus three on R, R यानी रियल नंबर, ठीक है। आपको बताना है ये कंटिन्यूअस है कि नहीं है रियल नंबर पे। तो देखो स्टूडेंट्स ध्यान से देखो ये किस टाइप का फंक्शन है, कौन सा फंक्शन है, ध्यान से देख करके बताइए। F of x is equal to x square minus nine, ये एक पॉलिनोमियल, नीचे एक पॉलिनोमियल, राइट, ये दोनों पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल ऐसे फ्रैक्शन के फॉर्म में है, तो ऐसे फंक्शन को हम क्या कहते हैं, रैशनल फंक्शन कहते हैं, याद रखो, रखा करो हमेशा, ठीक है। तो अभी मैंने आपको क्या बताया था कि रैशनल फंक्शन भी क्या होता है, वो हमेशा क्या होता है, कंटिन्यूअस ही होता है at every point of R. Real number के हर एक, मतलब रियल नंबर में जो कुछ भी आप नंबर ले लो, हर एक पॉइंट पे वो क्या होता है, कंटिन्यूअस ही होता है। बस एक ही कंडीशन होती है कि डिनोमिनेटर आपका जीरो नहीं होना चाहिए। जिस पॉइंट पे उसका डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है उस पॉइंट पे वो कंटिन्यूअस नहीं होगा। बाकी रियल नंबर में कुछ भी ले लो, सबके सब पॉइंट पे वो क्या होगा, कंटिन्यूअस ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये आपका रैशनल फंक्शन है, तो हर पॉइंट पे तो ये कंटिन्यूअस होगा, लेकिन डिनोमिनेटर इसका कब जीरो होगा बताइए, क्या है यहाँ पे, x minus three, denominator x minus three है इज इक्वल टू जीरो, तो x का वैल्यू हमको प्लस थ्री मिला, यानी जब x का वैल्यू प्लस थ्री होगा ना, इधर थ्री पुट करोगे तो डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, जीरो, और डिनोमिनेटर जीरो हुआ मतलब नॉट डिफाइंड, ठीक है। तो डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, इस पॉइंट पे वो क्या हो जाएगा, वो कंटिन्यूअस नहीं होगा ये वाला फंक्शन, ठीक है। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, देखो मैं आपको ऐसे बोल करके बताती हूँ, फिर कैसे लिखना है वो भी समझाती हूँ। देखो ये जो आपका फंक्शन है ये हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूअस होगा, बस जब x का वैल्यू थ्री होगा ना तब ये कंटिन्यूअस नहीं होगा, ठीक है। तो कैसे लिखोगे, देखो यहाँ पे आपको लिखना चाहिए, क्या लिखोगे कि f of x is a rational function, ये क्या है, एक रैशनल फंक्शन है, ठीक। चलो इसको मिटाती हूँ फिर आगे का क्या लिखा है हमने यहाँ पे, देखो f of x is a rational function and it is continuous, it is continuous for all x belonging to R, ठीक है। मतलब ये हर एक रियल नंबर पे क्या होगा, हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूअस होगा, एक्सेप्ट किस पे नहीं होगा, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा ना, except at points where denominator becomes zero, denominator becomes zero, ध्यान से समझ लो क्या लिखा है मैंने यहाँ पे कि f of x is a rational function and it is a continuous for all x belonging to R. मतलब ये क्या है, एक रैशनल फंक्शन है, सो देयरफॉर ये क्या होगा, ये कंटिन्यूअस होगा रियल नंबर के हर एक पॉइंट पे, ठीक है, बस उस पॉइंट को छोड़ करके। देखो क्या लिखा है, except at points where denominator become zero, मतलब जहां पे डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा उस पॉइंट को छोड़ करके रियल नंबर के हर एक पॉइंट पे वो क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। तो बताइए यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या है, यहाँ पे हम लिखते हैं कि हियर डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर क्या है, एक्स माइनस थ्री, तो यहाँ पे लिखते हैं हम denominator is x minus three, ठीक है। अब ये जीरो कब होगा, जब denominator become zero when x is equal to क्या होगा, प्लस थ्री होगा, ठीक है। तो अब लास्ट में आप लोग फाइनली ऐसे स्टेटमेंट लिख दो कि देयरफॉर, uh, गिवन फंक्शन, या फिर एफ ऑफ एक्स लिखोगे तो भी चलेगा। चलो एफ ऑफ एक्स लिख देते हैं। F of x is a continuous function, is a continuous function. ये क्या है, एक कंटिन्यूअस फंक्शन है। कौन कौन से पॉइंट्स पे, तो यहाँ पे आपको लिखना चाहिए for all x, for all x belonging to R. और कौन से पॉइंट पे नहीं होगा, तो जब x का वैल्यू थ्री होगा तब नहीं होगा। यहाँ पे लिखिए except at x is equal to three, जहां पे ये क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए where it is not defined, where it is not defined. बस इतना ही करना था स्टूडेंट्स, ध्यान से समझ लो इसको। क्या लिखा हमने कि f of x is a continuous function for all x belonging to R, यानी हर एक रियल नंबर पे ये क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा, बस इसको छोड़ करके, इस पॉइंट को छोड़ करके, क्योंकि अगर ये, अ, हमने ले लिया, जैसे एक्स का वैल्यू थ्री ले लिया तो वहां पे क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड हो जाएगा। क्लियर है आपको? तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। इसमें दो सब क्वेश्चन दिए गए थे, देखो फर्स्ट सेकेंड दोनों ही हमने सॉल्व कर लिए हैं। इसको लिखिए, उसके बाद हम आगे देखते हैं। अभी क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए क्या बोला जा रहा है, examine whether the function is continuous at the points indicated against them. हमें यहाँ पे चेक करना है कि ये जो फंक्शंस यहाँ पे दिए गए हैं ये कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो इस क्वेश्चन के अंदर दो सब क्वेश्चंस दिए गए हैं, यानी क्वेश्चन नंबर टू के अंदर दो सब क्वेश्चंस दिए गए हैं। ये आपका पहला वाला है और दूसरा वाला अभी हम लोग बाद में करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर ले, ठीक है। तो देखो ये यहाँ पे फंक्शन दिया गया है, ये फंक्शन हमें कब लेना है, जब x का वैल्यू क्या होगा, लेस देन और इक्वल टू टू, और जब x का वैल्यू ग्रेटर देन टू होगा तब जाके हमें ये फंक्शन लेना है, ठीक है। और हमें कंटिन्यूटी चेक करनी है कौन से पॉइंट पे, इस पॉइंट पे x is equal to two. आपको बताना है कि बताइए इस पॉइंट पे ये फंक्शन कंटिन्यूअस होगा या फिर नहीं होगा। तो फंक्शन कंटिन्यूअस होने के लिए मैंने आपको कंडीशन क्या क्या बताया था, एक ही कंडीशन था ना, चलो आपको एक बार फिर से रिवाइज करवा देती हूँ। Left hand limit is equal to right hand limit, right hand limit यहाँ पे एल आएगा, पता है ना, left hand limit, right hand limit और फंक्शनल वैल्यू, अगर ये तीनों बराबर आ गए तो फिर given function is a continuous function, और अगर नहीं आए तो given function is a discontinuous function, ठीक है। तो चलिए अभी चेक करते हैं। यहाँ पे हम लिख देंगे सॉल्यूशन। ओके, फंक्शन क्या है आपका लिख लो एक बार। क्वेश्चन लिखना चाहिए ना आपको हर बार एग्जाम में जब भी क्वेश्चन आता है ना इस तरीके से, तो आपको सबसे पहले क्वेश्चन लिखना चाहिए, जो भी दिया गया उसको लिखो ऐसे, ठीक है। फिर three x minus two for x is greater than two, ठीक है। हमें इस पॉइंट पे कंटिन्यूटी चेक करनी है ना, तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे। बहुत ही सिंपल है, बस आप ध्यान से देखो, एक, एक समझ लिया फिर दूसरा वाला तो खुद से भी कर सकते हो। यहाँ पे हम लिखेंगे लिमिट एक्स टेंड्स टू, हमें इस पॉइंट पे चेक करनी है तो यहाँ पे टू लिखोगे, ठीक है। अभी हम, अभी हमने क्या लिया है, लेफ्ट हैंड लिमिट लिया है, ठीक है। लेफ्ट हैंड लिमिट मतलब क्या होता है ये भी जरा आप जान लीजिए, सब कुछ जान करके रखो। Limit x tends to a और यहाँ पे आता है माइनस का साइन, ओके माइनस, तो यहाँ पे limit x tends to two मैंने लिख दिया, यहाँ पे माइनस का साइन आएगा, है ना। इसका मतलब क्या हुआ, लेफ्ट हैंड लिमिट, और यहाँ पे फंक्शन, ठीक। अच्छा, लेफ्ट हैंड लिमिट मतलब क्या, ये टू के ऊपर माइनस लगा यानी क्या, यानी क्या x का वैल्यू टू नहीं है बल्कि टू से कम है। टू के बराबर तो वो होगा नहीं क्योंकि x tends to to है इस तरीके से, यानी टू के बराबर नहीं होगा, तो टू से छोटा है कि बड़ा है? अरे भाई टू से छोटा है, कैसे समझ में आया? यहाँ पे टू के ऊपर क्या है, माइनस है, इसीलिए, ठीक है। तो जब x का वैल्यू टू से छोटा होगा तो हमें कौन सा फंक्शन लेना है, देखिए जरा ध्यान से, लेस देन और इक्वल टू टू, तब जाके ये फंक्शन लेना है। तो एफ ऑफ एक्स के प्लेस पे हम ये लिखेंगे, चलिए लिख देते हैं, limit x tends to two और फंक्शन के प्लेस पे x cube minus two x plus one upon, अच्छा अपॉन में कुछ नहीं है, अपॉन में कुछ नहीं है, बस ये अकेला ही है। क्या है, x cube minus two x plus one, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है वो तो आप अच्छे से जानते हो, चलो सॉल्व कर लेते हैं। क्या करेंगे हम, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, लिमिट्स सॉल्व करना सीखा ना आपने चैप्टर नंबर सेवन में, लिमिट्स में। क्या करेंगे, x के प्लेस पे टू पुट करेंगे, तो चलिए रखते हैं। यहाँ पे लिखेंगे टू का क्यूब माइनस टू, एक्स के प्लेस पे टू प्लस वन। अब टू का क्यूब कर दो, एट आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर प्लस वन, यानी यहाँ पे आंसर क्या आएगा, एट माइनस, अच्छा eight plus one nine, nine minus four करोगे तो फाइव, यानी कि यहाँ पे देखो limit x tends to two minus f of x, इसका वैल्यू हमको क्या मिला, फाइव मिला, ठीक है। ये हो गया आपका लेफ्ट हैंड लिमिट। अब उसके बाद हम क्या निकालेंगे, राइट हैंड लिमिट, ओके। तो राइट हैंड लिमिट मतलब क्या होता है समझ लीजिए, वैसे तो मैंने सब कुछ बताया है लेकिन फिर भी एक बार आप फिर से समझो, रिवीजन हो जाएगा। एक्स टेंड्स टू ए और यहाँ पे प्लस का साइन आता है। अब ये प्लस का, प्लस का साइन मतलब क्या बताती हूँ, रुको। पहले यहाँ पे लिखते हैं and Limit x tends to two, यहाँ पे प्लस का साइन, फिर इधर एफ ऑफ एक्स। इसका मीनिंग क्या हुआ कि जो आपका एक्स का वैल्यू है ना वो टू से क्या है, ग्रेटर है, टू के आसपास में है। ओके, टू के आसपास में है लेकिन टू के बराबर नहीं है, टू से थोड़ा बड़ा है, ठीक है। टू के आसपास मतलब टू से छोटा भी हो सकता है, टू से बड़ा भी हो सकता है। तो यहाँ पे हमें क्या लेना है, ये प्लस का साइन इंडिकेट कर रहा है कि हमें टू से बड़े, मतलब टू से जब भी बड़ा रहेगा एक्स का वैल्यू तब जाके हमें कौन सा फंक्शन लेना पड़ेगा, ये वाला, ठीक है। तो इस, अ, ये निशान की वजह से हमें पता चला कि हमें ये वाला फंक्शन लेना है, क्योंकि साफ-साफ लिखा गया है कि when x is greater than two then you have to take this function. Okay, तो यहाँ पे अभी क्या लिखोगे, limit x tends to two, फिर एफ ऑफ एक्स आपका क्या है, थ्री एक्स माइनस टू। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, एक्स के प्लेस पे टू पुट करो, three into two minus two, तो थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस टू, आंसर क्या आया, फोर आया। तो देखो यहाँ पे राइट हैंड लिमिट क्या आया है, ध्यान से देख लीजिए, limit x tends to two plus f of x is equal to four, ठीक है। ये आपको मिला क्या, क्या मिला, राइट हैंड लिमिट, ठीक है। Left hand limit is five, right hand limit is four, दोनों बराबर दिख रहे हैं आपको, नहीं, ये तो पाँच, ये तो चार, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये जो फंक्शन है ये क्या है, डिसकंटिन्यूअस है। अभी यहाँ पे आपको फंक्शनल वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देखो ना, देखो ये आप कब चेक करोगे, इसे आप कब निकालोगे, जब ये दोनों इक्वल आ गए तब, ठीक है। अगर ये दोनों ही इक्वल दिए तो फिर ये निकाल के क्या फायदा है ना, तभी भी आपका फंक्शन डिसकंटिन्यूअस ही होगा। तो क्या लिखोगे अभी यहाँ पे, देखिए यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कि therefore limit x tends to 2 minus f of x is not equal to, किसके इक्वल नहीं है ये, राइट हैंड लिमिट के, राइट। तो राइट हैंड लिमिट मतलब क्या, limit x tends to 2 plus f of x, ये दोनों क्या है, इक्वल नहीं है। दोनों इक्वल है क्या, ये पाँच ये चार कहाँ इक्वल है, अगर मैंने इसको पाँच रख दिया और चार, ये दोनों इक्वल होते हैं, नहीं होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख दो so therefore function f is discontinuous function, ठीक है। यहाँ पे लिखिए function f is discontinuous, discontinuous at कौन से पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, x is equal to two. बात समझ में आएगी नहीं, तो बस इस तरीके से आपको करना था, ठीक है। तो कंडीशन याद रखो, left hand limit is equal to right hand limit is equal to functional value होना चाहिए, ठीक है। तो अगर वो वाली कंडीशन सेटिस्फाई होगी तभी आपका फंक्शन कंटिन्यूअस है, अदरवाइज डिसकंटिन्यूअस है। तो यहाँ पे देखो हमने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाला, राइट हैंड लिमिट निकाला, दोनों के दोनों इक्वल नहीं आए, ठीक है। तो इसीलिए हमने क्या बोल दिया कि given function is discontinuous function, okay. बात समझ में आई आपको? तो सेकेंड नहीं, फर्स्ट सब क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया हमने, सेकेंड वाला भी करना है, इसको लिखिए, फिर हम सेकेंड वाला देखते हैं।
यहाँ पर देखिए ये आपका सेकेंड सब क्वेश्चन है, तो इसमें देखो ये फंक्शन दिया गया है। सबसे पहले हम यहाँ पे सॉल्यूशन लिख देते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को लिखते हैं। F of x which is equal to x square plus eighteen x minus nineteen upon x minus one. ये हमें कब लेना है, जब x क्या होगा, वन के इक्वल नहीं होगा तब, ठीक है। और फिर यहाँ पर क्या है, ट्वेंटी, तो ये हमें कब लेना है, for x is equal to one, जब x का वैल्यू वन होगा तो हमें ये लेना है, ठीक। हमें यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक करनी है at this point, at x is equal to one. तो कैसे करेंगे, देखो अपना पुराना वाला ही कंडीशन है। क्या मैंने बोला था, left hand limit is equal to right hand limit is equal to functional value, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम वही चेक करेंगे, left hand limit and right hand limit और फिर जाके फंक्शनल वैल्यू, ओके। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा समझने का प्रयास करना, ठीक है। आप चाहो तो वैसे भी कर सकते हो, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालो, राइट हैंड लिमिट निकालो, फिर जाके फंक्शनल वैल्यू, ओके, वैसे भी कर सकते हो, लेकिन आपको एक तरीका बताती हूँ, सुनना ध्यान से। जब ऐसा कुछ रहा x is not equal to one, देखो पहले वाले क्वेश्चन में क्या था, अभी जो हमने इसके पीछे जो किया था उसमें क्या था बताइए, वहां पे बोला गया था कि जब x का वैल्यू टू से ज़्यादा होगा तब आपको ये फंक्शन लेना है, जब x का वैल्यू टू से कम होगा तब आपको ये फंक्शन लेना है, ठीक है। ज़्यादा और कम के लिए वहाँ पे अलग अलग फंक्शंस दिए गए थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ है क्या कि जब x का वैल्यू वन से ज़्यादा होगा तब ये फंक्शन लेना और जब x का वैल्यू वन से कम होगा तब ये फंक्शन लेना, ऐसा कुछ बोला गया नहीं। यहाँ पे बस एक ही बात बोली गई है कि जब वन के इक्वल रहेगा तो ये ले लेना और वन के, वन के इक्वल नहीं रहेगा तब ये ले लेना, ठीक है। अब देखो x का वैल्यू वन के इक्वल नहीं है, वन के इक्वल नहीं है तो वन से ज़्यादा है कि कम है हमें तो ये भी नहीं पता है ना, वन से ज़्यादा है कि कम है हमें नहीं पता। तो जब हम लोग लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं तो वहाँ पे हम कौन सा वैल्यू लेते हैं, जब x का वैल्यू क्या होता है, ग्रेटर होता है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा limit x tends to a minus f of x, ठीक है। तो देखो यहाँ पे माइनस है तो हम यहाँ पे कौन सा फंक्शन लेंगे, हम वो फंक्शन लेंगे जिसमें x का वैल्यू क्या होगा, x मतलब ये x का वैल्यू क्या होगा जब a से छोटा होगा तब, ठीक है। तो ये क्या है, x के, x का वैल्यू वन के बराबर नहीं है, वन के इक्वल नहीं है, मतलब वन से छोटा भी हो सकता है, वन से बड़ा भी हो सकता है। तो जब x का वैल्यू वन से छोटा होगा तभी भी हमें यही फंक्शन लेना है, जब x का वैल्यू वन से बड़ा होगा, छोटा होगा तभी भी यही, क्योंकि ये इक्वल नहीं है ना, छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है, तो जब छोटा होगा तभी भी हमें यही फंक्शन लेना है और जब बड़ा होगा तभी भी हमें यही फंक्शन लेना है। यानी लेफ्ट हैंड लिमिट निकालो या फिर राइट हैंड लिमिट निकालो, फंक्शन तो एक ही है, यही फंक्शन लेना है, ठीक है। तो मैं आप लोग को यहाँ पे क्या बताना चाहती हूँ कि जब ऐसा क्वेश्चन आया ना तो आपको वहाँ पे left hand limit, right hand limit ये दोनों निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप लेफ्ट हैंड लिमिट निकालोगे तो भी यही फंक्शन ले रहे हो ना, आंसर तो वही आएगा, राइट हैंड लिमिट निकालोगे तो भी वही आंसर आएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो एक ही बार निकालो ना, दो दो बार मेहनत क्यों कर रहे हो, ठीक है। तो एक ही बार लिमिट निकालो। कैसे, देखो आपको बताती हूँ, अभी आपको समझ आ जाएगा, थोड़ा रुकिए, मैं आपको क्या बताना चाह रही हूँ समझ जाओगे। Limit X tends to one f of x, ठीक है। यहाँ पे एक्स टेंड्स टू वन लिखना, इसका मतलब क्या होता है कि एक्स का वैल्यू वन के इक्वल नहीं है, ठीक है। अब जब एक्स का वैल्यू वन के इक्वल नहीं रहेगा तब हमें ये फंक्शन लेना है, तो x square plus eighteen x minus nineteen upon x minus one, ठीक है। तो अभी आप क्या करोगे, यहाँ पे ये कैलकुलेट करोगे, उसके बाद फंक्शनल वैल्यू यानी कि f of one, okay, f of one, और अगर ये दोनों इक्वल आ गए यानी लिमिट, ये लिमिट और फंक्शनल वैल्यू ये दोनों इक्वल आ गए तो आप क्या बोलोगे कि this function is continuous at this point, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो this function is discontinuous, discontinuous at this point, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको इस तरीके से करना है, बार बार आपको उतना बड़ा करने की जरूरत नहीं, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, लेकिन वही वही बात होगी ना, एक बार करो या फिर दो बार करो, आंसर तो वही आएगा। जैसे समझिए मैंने यहाँ पे माइनस लगा भी दिया तो भी हम यही फंक्शन लेंगे, अगर यहाँ पे प्लस लगाए तो भी हम यही फंक्शन लेंगे, आंसर तो सेम ही आने वाला है। तो वैसे भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, लेकिन इतना ज़्यादा मेहनत क्यों करना जब शॉर्ट में हो रहा है तो, ठीक है। चलिए आई होप कि आप लोगों को मेरी बात समझ में आई होगी। अब देखो इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसको फैक्टराइज करेंगे। तो 19 के दो फैक्टर्स आपको बताने हैं, 19 के दो फैक्टर्स 19 और माइनस वन, एटीन आ जाएगा, यस। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, देखो x square plus nineteen x इसके प्लेस पे माइनस एक्स माइनस नाइनटीन। आपको पता है ना ये कैसे हो रहा है, फैक्टराइजेशन मेथड। फिर यहाँ पे इसमें से एक्स को कॉमन ले लिया ब्रैकेट के अंदर, एक्स प्लस नाइनटीन आ जाएगा, यहाँ से माइनस वन को कॉमन लिया, एक्स प्लस नाइनटीन आ जाएगा अपॉन एक्स माइनस वन, ठीक है। अब आगे करते हैं, x plus nineteen x minus one upon में क्या है एक्स माइनस वन, यहाँ पे लिखते हैं एक्स माइनस वन। अब बताइए यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, अगर कुछ कैंसिल हो रहा होगा तो आप कैंसिल कर दीजिए। तो ये दोनों को कर दिया हमने कैंसिल, ठीक है। मतलब अब यहाँ पे आया क्या, क्या आएगा, अच्छा यहाँ पे देखो लिमिट लिखना था, हम तो लिमिट लिखना भूल ही गए, आपको हर जगह लिमिट लिखना चाहिए ना। रुको आपको बताती हूँ लिमिट कैसे लिखना चाहिए आपको। जब तक x का वैल्यू पुट नहीं किया तब तक आपको लिमिट लिखना ही है, limit x tends to one, यहाँ पे भी लिखना है, x का वैल्यू पुट नहीं किया हो ना तो आपको लिखना पड़ेगा limit x tends to one. फिर यहाँ पे भी लिखिए limit x tends to one, यहाँ पे भी limit x tends to one, और यहाँ पर क्या लिखोगे limit limit x tends to one f of x is equal to, ठीक है, is equal to is equal to is equal to, okay. इस तरीके से आपको लिख करके दिखाना चाहिए। अब यहाँ पे हम लिखेंगे limit X tends to one, अभी यहाँ पर बचा क्या है, एक्स प्लस नाइनटीन, ठीक है। और इसका हम एक रीज़न लिखेंगे, क्या रीज़न लिखेंगे, देखो बच्चों ये हमने कैसे कैंसिल कर दिया, ये आपको जब आप ये कैंसिल करते हो तब आपको ये लिखना चाहिए। आपको याद है लिमिट लेसन में भी हम लोग लिखा करते थे, तो लिखते हैं यहाँ पे कि x tends to one, okay, so therefore x is not equal to one, so therefore x minus one is not equal to zero, ठीक है। आपको हर बार ये लिखना चाहिए। अब क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू यहाँ पे वन रखेंगे और जब हम x का वैल्यू पुट कर देंगे तो लिमिट अब लिखने की जरूरत नहीं है। देखो जब तक आप x का वैल्यू पुट नहीं किए हो तब तक आपको लिमिट लिखना है, ओके। जब आपने x का वैल्यू पुट कर दिया तब लिमिट को वहां से हटा दीजिए। तो यहाँ पे हो जाएगा one plus nineteen which is equal to twenty, है ना। यानी कि यहाँ पे लिखेंगे therefore limit x tends to one f of x क्या आया, ट्वेंटी। इसको एक बॉक्स में कर दीजिए। अब हम लोग क्या फाइंड आउट करेंगे बताइए, फंक्शनल वैल्यू, है ना। क्या था लास्ट में, फंक्शनल वैल्यू ही था ना, left hand limit is equal to right hand limit, फिर उसके बाद फंक्शनल वैल्यू। तो चलिए यहाँ पे फंक्शनल वैल्यू भी निकाल लेते हैं, इसको मिटाना पड़ेगा, फिर उसके बाद यहाँ पे करते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे ऑल्सो एफ ऑफ वन, ठीक है। तो देखो स्टूडेंट्स इसका मतलब क्या हुआ, x का वैल्यू क्या है यहाँ पे वन है, तो जब x का वैल्यू वन रहेगा तो फिर हमें कौन सा फंक्शन लेना है, ये वाला, यानी यहाँ पे एफ ऑफ वन क्या आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। तो आप देख सकते हो लिमिट और फंक्शनल वैल्यू दोनों क्या आए हैं, बराबर आए हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो फंक्शन दिया गया है ये इस पॉइंट पे क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। तो यहाँ पे आप लिखिए therefore limit x tends to a, a नहीं one, x tends to one f of x is equal to f of one, है ना। फंक्शनल वैल्यू और लिमिट दोनों क्या है, बराबर है। आप देख सकते हो ये भी ट्वेंटी ये भी twenty, it means this function is continuous. यहाँ पे लिखिए therefore f of x is continuous at x is equal to one, ठीक। तो यहाँ पे आपका सेकेंड सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। यहाँ पे दूसरा वाला जो क्वेश्चन था वो कंप्लीट हो चुका है। इसमें दो ही सब क्वेश्चन दिए गए थे, एक हमने पीछे किया था, एक ये कर लिया। यहाँ पर देखिए ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें क्या करना है, वही करना है, कंटिन्यूटी चेक करनी है। फंक्शंस दिए गए, आप चेक करो कि वो फंक्शन कंटिन्यूअस है या फिर डिसकंटिन्यूअस, ठीक है। तो देखो ये आपका पहला सब क्वेश्चन है। यहाँ पे ये देखो ये फंक्शन दिया गया है और हमें ये कब लेना है, जब x का वैल्यू टू के इक्वल नहीं होगा, और जब x का वैल्यू टू के इक्वल होगा तो फिर हमें ये वन अपॉन फाइव लेना है, राइट। तो कैसे करेंगे, बहुत ही आसान है, चलो मैं आपको समझाती हूँ। आप क्वेश्चन लिख लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। मैं डायरेक्ट सॉल्यूशन स्टार्ट करती हूँ। तो अब आप मुझे बताइए कि यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, मतलब ये सम किसके जैसा है। तो पिछले वाला सम आपको याद है कैसे हमने किया था, उसमें भी ऐसे ही था, उसमें ऐसे था, is not equal to one ऐसे था।
ऐसे वाला नहीं था, ग्रेटर देन और फिर लेस देन वन, ठीक है। जब ऐसा रहेगा तब आपको left hand limit right hand limit निकालना है, और जब ऐसा रहा इसके जैसा तो फिर आपको क्या करना है, डायरेक्ट लिमिट कैलकुलेट करो, उसके बाद फंक्शनल वैल्यू अगर इक्वल आए तो बोल देना कंटिन्यूअस, नहीं आए तो डिसकंटिन्यूअस, ठीक है। तो चलिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, बहुत ही आसान है, बस आप ध्यान से समझते जाइए, ठीक है। चलिए करते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे लिमिट एक्स टेंड्स टू, कौन से पॉइंट पे हमको कंटिन्यूटी चेक करनी है, टू पे ना, तो यहाँ पे लिखेंगे टू, ओके। यहाँ पे एफ ऑफ एक्स, तो फंक्शन क्या है आपका, limit x tends to two, यहाँ पे फंक्शन लिखिए x minus one the whole raise to one by three upon x minus two. बात समझ में आई कि नहीं? अच्छा, अभी इसको कैसे सॉल्व करेंगे, याद है आपको लिमिट जब ऐसे क्वेश्चन आते थे तो हम कैसे सॉल्व किया करते थे। यहाँ पे हम देखो ये जो x माइनस वन है ना, यहाँ पे लिखेंगे put x minus one is equal to one, यहाँ पे मतलब सब्सटीट्यूट करेंगे values, okay. X minus one is equal to y, okay, x minus one को हमने y कंसिडर कर लिया, तो ऐसा करने से क्या होगा, देखो हमें y का वैल्यू भी मिलेगा, y का वैल्यू क्या मिलेगा, अच्छा y का वैल्यू तो मिल चुका है ना, x का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो x का वैल्यू हमें क्या मिलेगा, माइनस वन को उधर ले लो तो y प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद एक और चीज़ ध्यान में रखना, जब आप ऐसे ये सब्सटीट्यूशन करते हो ना, तब वहाँ पे जो लिमिट रहता है वो भी क्या होता है, चेंज होता है। तो यहाँ पे लिमिट क्या है, x टेंड्स टू टू है, राइट। तो अब यहाँ पे y टेंड्स टू क्या होगा, देखिए अगर मैं x के प्लेस पे टू रखूँ तो टू माइनस वन वन होगा, मतलब यहाँ पे लिमिट हो जाएगा आपका y टेंड्स टू वन, ठीक है। इतना समझ में आया। चलिए अभी हम इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो अब मैं यहाँ पे लिखूंगी therefore limit x tends to two f of x is equal to क्या होगा, देखो लिमिट चेंज होगा, x टेंड्स टू पहले टू था, अभी क्या लिखेंगे y टेंड्स टू वन, इसको ध्यान में रखना नहीं तो फिर गलती हो जाएगी। यहाँ पे लिखेंगे y टेंड्स टू वन, उसके बाद जो आपका फंक्शन है इसमें वैल्यूज पुट करो, तो x minus one is equal to आपको क्या लिखना है, y लिखना है, यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा, रूट ओवर वाई आएगा, ठीक, माइनस एक्स माइनस वन के प्लेस पे क्या लिखना है, y लिखना है ना, तो यहाँ पे क्या आएगा, y raise to one by three, ठीक है, वन बाई थ्री है, फिर अपॉन x माइनस टू। अब इधर ध्यान देना x is equal to क्या है, y प्लस वन, तो अगर मैं यहाँ पे x के प्लेस पे y प्लस वन पुट करूँगी, ठीक है, तो फिर यहाँ पे इस तरीके से होगा, x के प्लेस पे y प्लस वन लिख दिया, ठीक, इतना बात समझ में आया। चलिए अभी आगे करते हैं इसको। तो यहाँ पे हम लिखेंगे limit y tends to one, फिर यहाँ पे ये जो रूट वाई है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, y का power one by two, root हमने हटा दिया, आपको पता नहीं है कैसे होता है, जब रूट रहेगा रूट हटा दोगे तो इसका पावर वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद minus y raise to one by three upon इधर y और वन माइनस टू करेंगे तो माइनस वन आ जाएगा, ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए। अब क्या करें, देखो अभी हम यहाँ पे जो हमने फॉर्मूला सीखा था लिमिट का वो अभी हम यूज़ नहीं कर सकते, यहाँ पे हमको कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा तब जाके हम ये फॉर्मूला यूज़ कर पाएंगे। तो क्या करेंगे पता है आपको, देखो मैं बताती हूँ, एक काम करते हैं, इधर लिखते हैं limit y tends to one, right. फिर यहाँ पे, अ, क्या है, y raise to one by two minus y raise to one by three, ठीक है। एक काम करते हैं, इधर लिखते हैं माइनस वन और इधर लिखते हैं प्लस वन, ठीक है। देखो माइनस वन प्लस वन, तो बात तो वही हुई ना, माइनस वन प्लस वन दोनों कैंसिल हो जाएँगे, वापस से आपका यही आ जाएगा, ठीक है। चलिए अभी नीचे लिखते हैं y माइनस वन, ठीक है। इतना बात समझ में आया। अब क्या करेंगे, इसको एक ब्रैकेट में करेंगे, इसको एक ब्रैकेट में। देखो अभी कैसे होगा। आपने ना ऐसे सम्स लिमिट चैप्टर में किया था, आपको समझ आ रहा होगा थोड़ा बहुत, है ना, याद होगा तो आपको समझ में आ ही रहा होगा। अब यहाँ पे हम लिखेंगे limit y tends to one, फिर उसके बाद यहाँ पे देखो इन दोनों को एक ब्रैकेट में कर देते हैं, y raise to one by two, y raise to one by two minus one, ठीक है। ये दोनों को एक ब्रैकेट में कर दिया। फिर यहाँ से माइनस को कॉमन ले लीजिए, तो ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, जो माइनस में वो प्लस में हो जाएगा, तो ये माइनस में है ना, तो यहाँ पे हो जाएगा plus y raise to one by three, उसके बाद ये प्लस में था तो माइनस में हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे माइनस वन, ठीक है। फिर अपॉन में आ जाएगा y माइनस वन, ओके। इतना बात आप लोग को समझ में आ गया। चलिए अभी आगे देखते हैं। अब क्या होगा पता है, यहाँ पे लिखेंगे limit y tends to one. अब एक काम करते हैं, ये दोनों को अलग अलग करके लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो y raise to one by two, अच्छा ये वन को हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, वन का पावर वन बाई टू, क्योंकि वन का पावर चाहे जो भी हो आंसर तो वन ही आना है, तो वन के प्लेस पे हम ऐसा लिख सकते हैं। फिर इसके अपॉन में क्या लिखेंगे, y माइनस वन, ठीक। अब दोनों के बीच में इधर देखो म-, अ, किसका साइन है, माइनस का, तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा। उसके बाद y raise to one by three, फिर माइनस यहाँ पे, अ, क्या है, वन है, तो वन के प्लेस में हम क्या लिख सकते हैं, वन का पावर वन बाई थ्री करके लिख सकते हैं, क्योंकि अभी अभी बताया वन का पावर कुछ भी होने तो आंसर तो वन ही आता है, है ना। फिर अपॉन में y माइनस वन, ब्रैकेट में लिखो तो ज़्यादा अच्छा है, इन सभी को ऐसे ब्रैकेट में लिख दीजिए, ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज कर दीजिए, ठीक है। अब अलजेब्रा ऑफ लिमिट्स में हमने सीखा है, जब ऐसा कुछ रहता है तो लिमिट दोनों के पास चला जाएगा, मतलब लिमिट यहाँ पे भी आएगा यहाँ पे भी। तो चलिए लेकर के जाते हैं इसको, limit y tends to one, फिर यहाँ पे y raise to one by two, one by two, y raise to one by two minus one raise to one by two upon y minus one, फिर इधर माइनस तो माइनस, फिर लिमिट यहाँ पे आ जाएगा limit y tends to one, फिर यहाँ पे y raise to one by three, ठीक है। ये y है, y दिख रहा है ना, थोड़ा सही से लिखती हूँ, Y raise to one by three minus one raise to one by three upon y minus one, ठीक है, ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब बताइए यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, बहुत अच्छे तरीके से पता है, लिमिट में सीखा था ना फॉर्मूला। देखो आपको बताती हूँ, ये वाला इधर लिख करके बता रही, देखो सिंस अगर ऐसा कुछ रहता है limit x tends to a, फिर यहाँ पे रहता है x raise to n minus a raise to n upon x minus a, तो हम क्या लिखते हैं, पहले एन लिखते हैं, उसके बाद क्या लिखते हैं, ये एन है, ठीक है, इसका पावर क्या है, एन है, एन लिखते हैं, उसके बाद ए लिखते हैं, फिर raise to n minus one लिखते हैं, याद आया कि नहीं। तो यहाँ पे हम यही वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। इस फॉर्म में आपको दिख रहा है कि नहीं, ध्यान से देखो, इसका पावर, इसका पावर, फिर इधर वाई माइनस वन, यहाँ पे भी सेम टू सेम है ना। तो अब यहाँ पे हम जब ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले क्या आता है, एन आता है। तो इधर देखिए एन के प्लेस पे क्या है, दोनों को एक साथ कंपेयर करो, एन के प्लेस पे बताओ क्या है, वन बाई टू। तो यहाँ पे हम लिखेंगे वन बाई टू, ठीक है। फिर ए के प्लेस पे यहाँ पे वन है तो इधर वन लिखोगे, इसका पावर क्या आएगा, एन माइनस वन, यानी one by two minus one, ठीक। फिर इधर माइनस का साइन। अब यहाँ पे एन के प्लेस पे वन अपॉन थ्री है और ए के प्लेस पे वन है, फिर इसका power one by three minus one आएगा। अब आगे चलिए देखते हैं, देखो ये रीज़न मैं आपको लिख करके ऐसे दिखाना पड़ेगा, ठीक है, कि यहाँ पे आपने ये वाले फॉर्मूले का यूज़ किया है, नहीं तो पता कैसे चलेगा, ऐसे लिख दोगे अपने मन से, नहीं नहीं ये फॉर्मूला लिख करके दिखाना, ठीक है। चलिए अभी आगे देखते हैं क्या होगा। आगे वन बाई टू, ठीक है। अब देखो इधर वन है और इसका power one by two minus one है, तो one by two minus one करोगे तो कितना आएगा, माइनस वन बाई टू आएगा, ठीक है। तो वन का पावर अभी भी बताया था, वन का पावर कुछ भी रहने दो, आंसर तो वन ही आता है। मतलब यहाँ पे क्या होगा, one by two into one, फिर minus one by three, one का पावर कुछ भी रहने दो वन ही आता है, तो यहाँ पे इंटू वन। अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, limit x tends to two f of x which is equal to क्या आया इधर, one by two minus one by three, ठीक है। अब इसको सॉल्व करिए तो थ्री वन ज़ा थ्री, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं, टू वन ज़ा टू अपॉन थ्री टू ज़ा सिक्स, यानी क्या आया वन अपॉन सिक्स, ठीक है। तो देखो इसका वैल्यू क्या आया, limit x tends to two f of x कितना आया, वन अपॉन सिक्स आया, राइट। अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, लिमिट तो हमने निकाल लिया है ना, अब हमें फाइंड आउट करना है फंक्शनल वैल्यू। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एंड फंक्शनल वैल्यू मतलब एफ ऑफ टू, ठीक है, यानी x के प्लेस पे क्या हो जाएगा टू। तो जब x का वैल्यू टू के बराबर रहेगा तो फिर हमें कौन सा फंक्शन लेना है, ये वाला, यानी आप डायरेक्टली इधर लिख दीजिए वन अपॉन फाइव, ठीक है। ये क्या आया वन अपॉन फाइव, देख सकते हो ये वन अपॉन फाइव है, ये वन अपॉन सिक्स है। तो बताइए दोनों इक्वल होते हैं क्या, one upon five is equal to one upon six ऐसा लिख सकते हैं? नहीं नहीं, ये दोनों इक्वल नहीं होते हैं, यानी कि लिमिट और ये जो फंक्शनल वैल्यू है ये दोनों इक्वल नहीं है। तो बताइए क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस है? अरे भाई डिसकंटिन्यूअस है। क्यों? क्योंकि ये दोनों इक्वल नहीं है ना। और मैंने आपको क्या बोला था, कंडीशन याद करिए, लिमिट और फंक्शनल वैल्यू बराबर होने चाहिए, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। It means this function is discontinuous at this point. तो चलिए लिख देते हैं यहाँ पे कि therefore limit x tends to 2 f of x is not equal to f of 2. So therefore f of x, f of x is discontinuous at x is equal to 2. समझ में आया आपको? तो ये लीजिए, यहाँ पे आपका फर्स्ट सब क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। सब कुछ तो लिमिट वाला ही था, बस यहाँ से ये कंटिन्यूटी वाला आया है ना। इतना तो आपने लिमिट में किया था, या ऐसे सब क्वेश्चन आपने सॉल्व किए थे कि नहीं किए थे ना। चलिए इसको लिखिए, उसके बाद हम देखते हैं आगे। सेकेंड सब क्वेश्चन देखिएगा, ये आपको फंक्शन दिया गया है, आपको क्या करना है, चेक करना है कि ये कंटिन्यूअस है या फिर डिसकंटिन्यूअस है एट दिस पॉइंट। ठीक, तो कैसे करोगे, पिछले क्वेश्चन के जैसा ही है। चलो इसको हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिमिट निकालेंगे, तो यहाँ पे हम लिखते हैं लिमिट एक्स टेंड्स टू क्या आएगा, 2, फिर एफ ऑफ एक्स। तो देखो जब x का वैल्यू 2 के इक्वल नहीं रहेगा तो फिर हमें कौन सा फंक्शन लेना है, ये वाला फंक्शन लेना है ना। तो चलिए लिख देते हैं यहाँ पे लिमिट x tends to 2, फिर ये फंक्शन लिखेंगे x cube minus eight upon root over x plus two minus root over three x minus two. ठीक है, ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए। अब सोचिए इसको हम कैसे सॉल्व करें, तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा पता है आपको। देखो हम यहाँ पे रेशनलाइज करेंगे, रेशनलाइज द डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर को। ठीक है, आपको बताती हूँ देखो कैसे ये सॉल्व होगा। कैसे यहाँ पे लिखिए limit x tends to 2, ये तो वैसा ही रहेगा, थोड़ा और इधर लिखते हैं नहीं तो पूरा उतना बोर्ड ही भर जाएगा। ठीक है, थोड़ा इधर लिखते हैं इसके नीचे, आप लोग इसके नीचे लिखिएगा लिमिट x tends to 2। अब रेशनलाइज कैसे किया जाता है वो तो आप जानते ही हो ना। क्या करेंगे, डिनोमिनेटर को लेंगे, ठीक है, इसके कॉन्जुगेट को, यहाँ पे माइनस है तो इसका कॉन्जुगेट क्या हो जाएगा, प्लस। चलो देखते हैं इधर x cube minus eight, right, फिर इसको एक ब्रैकेट में कर दो, ओके, अपॉन में क्या है, root over x plus two, फिर minus root over three x minus two. अब इसका कॉन्जुगेट ले लो और ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो इसका कॉन्जुगेट क्या हो जाएगा, इधर माइनस है तो इधर प्लस, उसके बाद थ्री एक्स माइनस टू, फिर अपॉन में वही आएगा जो ऊपर वही नीचे, Three x minus two bracket कर दिया क्लोज, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व कीजिए तो फिर यहाँ पर क्या आएगा, limit x tends to two. Limit तो आपको हर बार लिखते ही जाना है, भूलिएगा नहीं। इन दोनों को एक साथ ले लीजिए तो क्या होगा। अच्छा इसको हम एक्सपांड करते हैं ना, रुको बताती हूँ कैसे। यहाँ पे एक्स क्यूब लिखा, एट को कैसे लिख सकते हैं, सोचिए सोचिए, टू का क्यूब करके हम लिख सकते हैं। Okay, x cube minus two cube. अब इसका फॉर्मूला क्या होता है अभी बताती हूँ, रुकिए। अब इसको इधर ले लो तो ब्रैकेट के अंदर x प्लस, दोनों का मल्टीप्लाई हो रहा है ना, x प्लस टू प्लस यहाँ पे root over three x minus two आ जाएगा, ब्रैकेट क्लोज कर दिया। यहाँ पे नीचे देखो क्या होगा, अब यहाँ पे थोड़ा समझिएगा, वैसे तो आपको पता ही है, समझो ये ए है, ये बी है, ये ए बी, ठीक है। तो a minus b, a plus b, कौन सा फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, a square minus b square, पता ना आपको। ये देखो यहाँ पे लिख करके बता दूँ आपको, चलिए इधर बता देती हूँ। A square minus b square is equal to क्या होता है, a plus b into a minus b, right. तो यहाँ पे क्या है, a minus b a plus b, तो इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, a square minus b square. तो ए यहाँ पे क्या है, root over x plus two, ये आपका ए है, तो ए का स्क्वायर माइनस बी क्या है, root over three x minus two, इसका स्क्वायर, ब्रैकेट यहाँ पे कर दीजिए क्लोज, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब हमको यहाँ पे एक फॉर्मूले का यूज करना है, कौन से फॉर्मूले का, चलो बताती हूँ। देखिए ये वाला फॉर्मूला आपने सीखा ही है पहले, तो थोड़ा नीचे लिखते हैं, A cube minus b cube is equal to क्या होता है, सबसे पहले आता है ए माइनस बी, फिर दूसरे वाले ब्रैकेट में आता है क्या आता है, A square plus A B plus B square, ठीक है। तो ये होता है स्टूडेंट्स फॉर्मूला जो आप लोग को याद रखना चाहिए, क्योंकि कभी भी कहीं भी किसी भी फॉर्मूले की ज़रूरत हमको पड़ सकती है, इसलिए याद रखा करो, ठीक है। ये सब कुछ तो एट्थ स्टैंडर्ड में ही सीखा था। चलिए अभी आगे चलते हैं, आगे क्या करना पड़ेगा, इसको तो ये फॉर्मूले का यूज़ करके एक्सपांड करेंगे, करते हैं limit x tends to two, फिर यहाँ पर फॉर्मूला यूज़ करना है, सबसे पहले ए माइनस बी, ये आपका ए, ये बी, तो क्या आएगा एक्स माइनस टू, राइट। फिर क्या ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर आ जाएगा, फिर उसके बाद ए बी, तो प्लस ए बी मतलब टू एक्स आ जाएगा, plus b square, b square यानी टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर फोर होता है, यहाँ पे फोर आ गया। ये जैसा है वैसा ही लिख दीजिए यहाँ पे एक्स प्लस टू, फिर plus root over three x minus two, plus root over three x minus two, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। अब नीचे क्या आएगा, इसको भी ज़रा समझ लीजिए, स्क्वायर से रूट कट गया, स्क्वायर से रूट कट गया, यानी यहाँ पे आया क्या एक्स प्लस टू, ठीक है। चलो ब्रैकेट नहीं लगाते, ब्रैकेट हटा ही देते हैं, एक्स प्लस टू अब देखो माइनस अंदर जाएगा तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, ये माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा। यहाँ से आप लोग ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, ये वाला स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है। अब कैसे करेंगे तो देखिए सबसे पहले इसको हम सॉल्व करते हैं और ऊपर वाला तो ऐसे ही रहने दो। चलो यहाँ पे लिखते हैं limit x tends to two, फिर यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर x माइनस टू, फिर x square plus two x plus four, फिर यहाँ पे root over x plus two plus root over three x minus two, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। अब नीचे क्या आएगा वो ध्यान दीजिएगा, x माइनस थ्री एक्स क्या हो जाएगा माइनस टू एक्स, यहाँ पे लिख दी, लिख दिया हमने माइनस टू एक्स, ठीक है। फिर टू प्लस टू क्या हो जाएगा यहाँ पर फोर, ठीक। चलिए यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं। अब आगे कैसे होगा बताती हूँ। देखिए अभी हमको आंसर मिलेगा, ठीक है। बड़ा क्वेश्चन देख के डरना नहीं है, बल्कि करते जाना है करते जाना है, स्टेप बाय स्टेप आप करते जाओ, आंसर तो मिलेगा, पक्की बात है। हम क्या करेंगे, देखो इधर x माइनस टू है, यहाँ पे x माइनस टू आ सकता है क्या, आ सकता है। कैसे, माइनस टू को कॉमन ले लो तो यहाँ पे x माइनस टू आ जाएगा। चलो ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले ये लिमिट लिख दीजिए, limit x tends to two, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट लगा देंगे, फिर क्या आएगा बताइए, x माइनस टू, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं x माइनस टू, उसके बाद फिर दूसरे ब्रैकेट के अंदर x square plus two x plus four लिख दीजिए यहाँ पे x square plus two x plus four, ठीक, इतना समझ में आया। फिर दूसरे वाले ब्रैकेट में ये आ जाएगा पूरा, देखो root over x plus two फिर plus root over three x minus two, right, bracket close कर दिया। फिर अपॉन में क्या आएगा, अब देखो यहाँ से हम क्या करेंगे, माइनस टू को कॉमन ले लेंगे, तो माइनस टू को बाहर ले लिया, ब्रैकेट के अंदर आएगा एक्स माइनस टू, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे देखो कुछ कैंसिल हो रहा है, ध्यान से देख लीजिए जरा, कुछ कैंसिल हो रहा है, जी हाँ, ये और ये कट गए ना दोनों। अब यहाँ पे लिख दो इसका कारण x tends to two, okay, so therefore x is x tends to two, so therefore x is not equal to two. अभी टू को इधर ले लो तो x minus two is not equal to zero. ये हम लिखा करते थे ना लिमिट में, तो आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। लिमिट में लिखते थे, यहाँ पे भी लिखना है, क्योंकि लिमिट को ही तो सॉल्व कर रहे हैं ना। अब उसके बाद जो कुछ भी बचा है उसे आप लिख दीजिए। तो ये जो माइनस टू है इसको बाहर निकाल लीजिए, तो क्या हो जाएगा, माइनस वन अपॉन टू बाहर आ जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ पे limit x tends to two, फिर ब्रैकेट के अंदर ये जो कुछ भी बचा है उसको लिखना पड़ेगा हमें, तो क्या लिखेंगे, x square plus two x plus four, फिर दूसरे ब्रैकेट के अंदर root over x plus two, उसके बाद plus root over Three x minus two, क्या लिखेंगे हम, थ्री एक्स माइनस टू, ठीक है, ब्रैकेट इधर क्लोज कर दीजिए और इस तरीके से, राइट। अब देखो आपने अलजेब्रा ऑफ लिमिट्स तो सीखा ही है, जैसे समझिए आपके पास इस तरीके से दो फंक्शंस दिए गए हैं, ठीक है, जैसे ये एक फंक्शन ये एक फंक्शन, दोनों के बीच में क्या है, इस तरीके से मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है, क्या है जी, मल्टीप्लाई है। तो फिर क्या होगा, ये जो लिमिट है दोनों के पास चला जाएगा, यानी इसके पास भी जाएगा और इसके पास भी जाएगा। तो चलिए करते हैं आगे। यहाँ पे हम लिखेंगे minus one upon two, limit को ले लीजिए अंदर, तो यहाँ पे हो जाएगा लिमिट, इसको ऐसे ब्रैकेट लगा दो, limit x tends to two, फिर यहाँ पे आ, क्या आ जाएगा, x square plus two x plus four, okay. फिर मल्टीप्लाई का साइन आएगा और फिर यहाँ पे भी लिमिट आ जाएगा दूसरे वाले ब्रैकेट के साथ, तो limit x tends to two, फिर यहाँ पे root over x plus two plus root over three x minus two, bracket close, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे इसमें हम एक्स का वैल्यू पुट करेंगे, तो देखिए माइनस वन अपॉन टू लिख दिया इधर, उसके बाद अभी देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें x का वैल्यू पुट करेंगे, तो x के प्लेस पे इधर टू रखना है, तो टू का square plus two into two plus four, ठीक है। यहाँ पे भी x के प्लेस पे टू लिखेंगे तो टू प्लस टू फिर प्लस यहाँ पे three into two minus two आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए माइनस वन अपॉन टू, फिर यहाँ पे देखो टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर, टू टू ज़ा फोर प्लस फोर, फिर इंटू दोनों के बीच में कुछ नहीं मतलब मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे क्या होगा, टू प्लस टू क्या हो जाएगा, रूट ओवर फोर, फिर प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स माइनस टू करेंगे तो रूट में फोर आ जाएगा, ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए। अब इसके आगे सॉल्व करते तो माइनस वन अपॉन टू, ठीक है, यहाँ पे देखो माइनस वन अपॉन टू आ जाएगा, इज इक्वल टू का साइन तो आना ही है, फिर ब्रैकेट के अंदर चार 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 कितना हो जाएगा, बारह, तो यहाँ पे लिख दिया बारह इंटू, यहाँ पे रूट ओवर क्या है फोर, ठीक है, तो फोर को रूट के बाहर निकालो तो टू हो जाएगा, ठीक है, इधर टू होगा प्लस इसको बाहर निकालोगे तो टू, मतलब यहाँ पे एक्चुअल में आएगा क्या, टू प्लस टू क्या हो जाएगा फोर, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली लिख दीजिए फोर, ठीक है, आपको पूरा वो उतना मतलब एक और स्टेप बढ़ के नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे डायरेक्टली आपको समझ में आता है ना, रूट फोर को बाहर निकालो तो टू, इधर इसको बाहर निकालो तो two, two plus two four, यहाँ पे डायरेक्टली आप फोर लिख सकते हो, ओके। अब उसके बाद क्या होगा, चलो आगे देखते हैं, यहाँ पे माइनस वन अपॉन टू और फिर ट्वेल्व इंटू फोर करेंगे तो कितना होगा फोर्टी एट। अब इसको कैंसिल करो, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, मतलब यहाँ पे हम लिखेंगे therefore limit X tends to two f of x is equal to क्या आया बच्चों, माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक है। माइनस वन का मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर में करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फोर ही आएगा ना, तो यहाँ पे आपको मिला है माइनस ट्वेंटी फोर, राइट। अब हम क्या निकालेंगे, फंक्शनल वैल्यू। काफ़ी बड़ा क्वेश्चन था, है ना, थोड़ा टाइम लग गया, लेकिन कोई बात नहीं, टाइम लग रहा है, बस आपको समझना चाहिए, ठीक है। लिमिट में ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए थे, याद करने का कोशिश करो, ठीक है। तो कहाँ पर थे हम, हाँ अभी हम यहाँ पे देखो क्या निकालेंगे, फंक्शनल वैल्यू यानी एफ ऑफ टू। तो जब x का वैल्यू टू होगा तो फिर फंक्शन क्या होगा, माइनस ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली माइनस ट्वेंटी फोर लिख दीजिए। देखो जब हमने लिमिट निकाला, ओके, तो भी हमको माइनस ट्वेंटी फोर मिला, फंक्शनल वैल्यू भी माइनस ट्वेंटी फोर ही है, यानी ये दोनों क्या है, इक्वल है। इट मीन्स बताओ ये फंक्शन इस पॉइंट पे कंटिन्यूअस है कि डिसकंटिन्यूअस? अरे भाई कंटिन्यूअस है, क्योंकि ये दोनों तो इक्वल आ गए। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि therefore limit x tends to two f of x is equal to functional value यानी f of two. So therefore f of x is continuous, f of x is continuous at x is equal to two, ठीक है। तो ये लीजिए यहाँ पे आपका सेकेंड सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। बस आप अच्छे से इसको लिख लो, एक से दो बार प्रैक्टिस करो, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिएगा थर्ड सब क्वेश्चन, तो इसमें थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है आपके टेक्स्ट बुक में। अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे थ्री है, तो उधर थ्री नहीं आएगा बल्कि ये आएगा एट अपॉन थ्री, और यहाँ पे भी थ्री दिया गया है तो आप उसको सही करना एट अपॉन थ्री, ठीक है। अब ये आपका सही क्वेश्चन है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, देखो ये फंक्शन हमें कब लेना है, जब x का वैल्यू लेस देन और इक्वल टू एट अपॉन थ्री होगा, और जब एट अपॉन थ्री से ग्रेटर होगा तब जाके हमें ये फंक्शन लेना है, ओके। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे बताइए, कैसे करेंगे? यहाँ पर हमको left hand limit, right hand limit और फिर फंक्शनल वैल्यू तीनों ही चेक करना पड़ेगा। अभी तक हम क्या कर रहे थे, जब ऐसे आए, याद रखो ऐसे जब ग्रेटर देन या फिर लेस देन आए तब आपको तीनों ही निकालना है, यानी left hand limit, right hand limit और फिर फंक्शनल वैल्यू, ये तीनों ही फाइंड आउट करना है। लेकिन अगर ऐसा हो is not equal to any number, कोई भी यहाँ पे नंबर हो सकता है, तब आपको वहां पे बस लिमिट निकालना है और फंक्शनल वैल्यू, ठीक है। Left hand limit, right hand limit अलग से निकाल करके ऐसे बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप वहां पे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट निकालोगे तो भी आपको मतलब ये दोनों तो बराबर मिलेंगे ही। बात समझ में आ रही है कि नहीं? इसीलिए याद रखना, जब ऐसे आया तब left hand limit, right hand limit और फिर फंक्शनल वैल्यू, और अगर पिछले क्वेश्चन जैसा आया तो बस उधर लिमिट कैलकुलेट करने का, ओके। तो चलिए सॉल्व करते हैं हम इसको जल्दी से। बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है ये, बड़ा नहीं है ज़्यादा। यहाँ पे लिखते हैं सॉल्यूशन। अब सबसे पहले left hand limit find out करेंगे, तो यहाँ पे लिखते हैं लिमिट एक्स टेंड्स टू क्या आएगा, एट अपॉन थ्री।
Minus f of x is equal to, जब x का वैल्यू क्या होगा एट अपॉन थ्री से लेस होगा तो फिर हमें ये वाला फंक्शन लेना है। तो क्या आएगा यहाँ पे limit x tends to eight upon three four x plus one, ठीक है। अभी x के प्लेस पे क्या रखेंगे, एट अपॉन थ्री रखेंगे, तो चलिए रख देते हैं। तो four into eight upon three plus one, अब इसको आगे करिए तो कैसे होगा, देखो यहाँ पे एट फोर ज़ा thirty two plus one upon three, इधर थ्री है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके इसको सॉल्व करते हैं तो thirty two plus three one ज़ा three upon three, thirty two plus three क्या आएगा यहाँ पे थर्टी फाइव अपॉन थ्री। ये क्या आया लेफ्ट हैंड लिमिट, यानी limit x tends to eight upon three, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे एफ ऑफ एक्स, ठीक है। तो ये हमने फाइंड आउट कर लिया। अब हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, राइट हैंड लिमिट। ओके, इसको एक बॉक्स में करके लिख दीजिए। चलिए अभी राइट हैंड लिमिट हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे limit x tends to eight upon three, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स, ठीक है। तो जब x का वैल्यू आप देखिए उधर, जब x का वैल्यू एट अपॉन थ्री से ग्रेटर होगा तो फिर हमें कौन सा फंक्शन लेना है, देख लीजिए, ये लेंगे, नहीं नहीं, ये तो लेस वाले के लिए था और इक्वल वाले के लिए था, ग्रेटर के लिए तो ये है। तो फिर यहाँ पे क्या आएगा, limit x tends to eight upon three, function क्या आएगा देखो fifty nine minus nine x upon three bracket close, ठीक है। अब देखो x के प्लेस पे एट अपॉन थ्री पुट करेंगे, तो चलिए करते हैं। यहाँ पे fifty nine minus nine into eight upon three, फिर ये पूरे के अपॉन में थ्री, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व करिए तो फिर कैसे होगा, देखो यहाँ पे फिफ्टी नाइन है तो फिफ्टी नाइन ऐसे ही रहने दो, माइनस नाइन एट ज़ा कितना हो जाएगा सेवेंटी टू अपॉन में थ्री, ठीक है। अपॉन में क्या है, पूरे के अपॉन में थ्री। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इधर कर दीजिए तो थ्री नाइन सा क्या होता है twenty seven carry two, five three सा fifteen two, one hundred seventy seven minus seventy two, फिर ये अपॉन में क्या आ जाएगा थ्री, फिर पूरे के अपॉन में थ्री। अब क्या होगा पता है आपको, देखो बताती हूँ, one seventy seven minus seventy two करेंगे तो सात में से दो गया पाँच, सत्रह में से सात में से दो गया पाँच, सत्रह में से सात जाएगा तो आ, कितना आएगा, एक मिनट ज़रा इधर माइनस करके देखते हैं, ज़ीरो एक सौ पाँच, ठीक है, इधर एक सौ पाँच आ जाएगा अपॉन, अभी ये जो थ्री है ये थ्री इसके पास आ जाएगा तो थ्री इंटू थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये कैंसिल हो रहा है क्या, कर दो कैंसिल अगर कुछ कैंसिल हो रहा है तो। देखो अगर मैंने यहाँ पे लिखा थ्री वन सा थ्री, थ्री थ्री सा नाइन, इसमें से बचेगा थ्री फाइव सा फिफ्टीन, मतलब थर्टी फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं कि therefore limit x tends to limit X tends to eight upon three plus f of x is equal to क्या आया? थर्टी फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए left hand limit right hand limit दोनों हमने फाइंड आउट कर लिया। अब हमको क्या फाइंड करना पड़ेगा? अच्छा ये देखो ये दोनों इक्वल आए हैं, left hand limit thirty five upon three और राइट हैंड लिमिट भी थर्टी फाइव अपॉन थ्री। अब बाकी है बस फंक्शनल वैल्यू, चलिए उसको भी निकाल लेते हैं। ये दोनों तो बराबर आ गए, लेकिन फंक्शनल वैल्यू भी इक्वल होना चाहिए, तभी हम बोलेंगे कि फंक्शन कंटिन्यूअस है, अदरवाइज नहीं। तो फंक्शनल वैल्यू निकाल लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे and f of eight upon three, ठीक है, f of eight upon three, मतलब यहाँ पर x का वैल्यू क्या है? एट अपॉन थ्री। तो जब x का वैल्यू एट अपॉन थ्री होगा तो फिर हमें कौन सा फंक्शन लेना है, ये वाला कि ये वाला, कौन सा ले? देखो यहाँ पे इक्वल का भी साइन है, यानी ये वाला फंक्शन हमको लेना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे फोर, x के प्लेस पे देखो एट अपॉन थ्री लिखेंगे, तो eight upon three plus one. अब इसको सॉल्व कीजिए, एट फोर ज़ा थर्टी, थर्टी, एक मिनट रुकिए बताती हूँ, इधर ही करते ना साइड में, देखो एट फोर ज़ा thirty two upon three plus one. अब इसको आगे करिए तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे करेंगे तो thirty two plus three upon three, यानी f of eight upon three क्या आएगा, थर्टी टू प्लस थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा thirty five upon three, right. यहाँ पे हम लिख देते हैं थर्टी फाइव अपॉन थ्री। तो आप लोग देख सकते हो left hand limit, right hand limit और फंक्शनल वैल्यू तीनों के तीनों क्या है, इक्वल है। देखो ये भी थर्टी फाइव अपॉन थ्री, ये भी वही है और ये भी क्या है, थर्टी फाइव अपॉन थ्री है, राइट। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि therefore limit x tends to eight upon three minus f of x is equal to, ये किसके इक्वल है, इसके, तो यहाँ पे लिखिए limit x tends to eight upon three plus f of x, और ये किसके इक्वल है, इसके, तो यहाँ पे लिखते हैं f of eight upon three, तीनों के तीनों क्या है, इक्वल है। So therefore this function is continuous. तो यहाँ पे हम लिख, लिख देंगे so therefore f of x is continuous, is continuous at which point, तो यहाँ पे लिखेंगे at x is equal to eight upon three, okay. तो ये लीजिए यहाँ पे आपका थर्ड सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है। देखिए ये है इसका पूरा सॉल्यूशन। ये देखिए फोर्थ सब क्वेश्चन। तो जब x का वैल्यू जीरो से बड़ा या फिर जीरो के इक्वल या फिर तीन से छोटा होगा तब जाके हमें ये फंक्शन लेना है। और ये कब लेना है, जब x का वैल्यू ग्रेटर देन और equal to three less than और इक्वल टू सिक्स होगा तब जाके हमें ये वाला फंक्शन लेना है, ठीक है। इसकी कंटिन्यूटी चेक करनी है हमको इस पॉइंट पे, राइट। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, चलिए हम देखते हैं कैसे करना होगा। यहाँ पे देखो लेस देन और इक्वल टू आया मतलब आपको यहाँ पे left hand limit right hand limit निकालना पड़ेगा और फंक्शनल वैल्यू भी फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो चलिए करते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे। लिमिट एक्स टेंस टू क्या लिखेंगे? थ्री। यहाँ पे minus f of x is equal to function कौन सा लेंगे? जब x का वैल्यू तीन से छोटा रहा तो देखो लेस देन थ्री मतलब तीन से छोटा, तो ये वाला फंक्शन। चलिए लिखते हैं, limit x tends to three, function क्या आ जाएगा? देखिए यहाँ पर x cube minus twenty seven upon x square minus nine, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखो आपको बताती हूँ, यहाँ पे लिखते हैं limit x tends to three minus, फिर यहाँ पर लिखा है एक्स क्यूब। अच्छा बताइए अभी ट्वेंटी सेवन को हम कैसे लिख सकते हैं? थ्री का क्यूब करके लिख सकते हैं, क्योंकि थ्री का क्यूब करोगे तो ट्वेंटी सेवन ही आएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं three cube upon x square minus nine को कैसे लिख सकते हैं? थ्री का स्क्वायर करके, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर और यहाँ पर हम लोग फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। कौन सा फॉर्मूला? अभी अभी पीछे आपने देखा था ना, फॉर्मूले की मदद से क्या करेंगे, इन दोनों को एक्सपांड करेंगे। तो limit x tends to three minus, देखो इसमें हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे आपको तो पता ही है, यहाँ पे लिख दूँ, चलिए लिख ही देती हूँ ये वाला formula, since a cube minus b cube का, ठीक है, ध्यान से समझ लीजिए, a cube minus b cube is equal to क्या होता है, ए माइनस बी, उसके बाद a square plus a b plus b square, ठीक है, ये होता है फॉर्मूला। और यहाँ पे हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, तो a square minus b square which is equal to a minus b और a plus b, bracket close, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, सबसे पहले ए माइनस बी, तो क्या आएगा यहाँ पर एक्स माइनस थ्री, फिर उसके बाद दूसरे वाले ब्रैकेट में x square plus a b, a b मतलब थ्री एक्स आ जाएगा यहाँ पर, उसके बाद plus b square, b square मतलब थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन, यहाँ पे नाइन लिख दिया अपॉन। यहाँ पे देखो इसको हम इस फॉर्मूले की मदद से एक्सपांड करेंगे तो क्या हो जाएगा एक्स माइनस थ्री, उसके बाद दूसरे वाले ब्रैकेट में एक्स प्लस थ्री आ जाएगा, ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल कर सकते हो, एक्स माइनस थ्री से एक्स माइनस थ्री कट जाएगा, ठीक है। अब ये कैंसिल किया ना तो आपको ये लिखना पड़ेगा कि एक्स टेंड्स टू थ्री, ठीक है। So therefore x is not equal to three, अभी थ्री को इधर ले लो तो x minus three is not equal to zero, okay. ये आपको हर बार लिखना है, याद रखिएगा। अब हम क्या करेंगे, ये जो कुछ भी बचा है यहाँ पे उसे हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए limit x tends to three minus क्या क्या बचा है, x square plus three x plus nine upon यहाँ पे एक्स प्लस थ्री, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। अब क्या करना है आपको पता है, देखो x के प्लेस पे थ्री रख देते हैं, थ्री रख सकते हैं ना क्योंकि डिनोमिनेटर जीरो नहीं होने वाला, यहाँ पे थ्री रखोगे तो थ्री प्लस थ्री सिक्स हो जाएगा। तो चलिए करते हैं, यहाँ पे अभी x के प्लेस पे थ्री लिखना तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर थ्री का स्क्वायर plus three x, तो एक्स के प्लेस पे three plus nine upon three plus three, यानी कि थ्री का स्क्वायर कर देंगे तो नाइन प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस नाइन अपॉन तीन और तीन छः, ठीक है। अब नौ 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 कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पर लिख दिया ट्वेंटी सेवन अपॉन सिक्स। अब इसको कैंसिल करो तो थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, मतलब यहाँ पे क्या आया नाइन अपॉन टू, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं लिख दूंगी therefore limit x tends to 3 minus f of x which is equal to nine upon two, ठीक है। इतना आपको समझ में आया तो इसको ध्यान में रखिएगा। ये आपका क्या है लेफ्ट हैंड लिमिट। अब आपको यहाँ पे निकालना पड़ेगा राइट हैंड लिमिट, तो चलिए right hand limit find out कर लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे limit x tends to 3 plus f of x, ठीक है। तो जब x का वैल्यू क्या होगा थ्री से ज़्यादा होगा तो फिर हमें कौन सा फंक्शन लेना है, तो यहाँ पर देखिए जब थ्री से ज़्यादा होगा तो ये वाला, तो ये तो डायरेक्ट यहाँ पे नाइन अपॉइंट टू दिया ही है, मतलब हमको यहाँ पे कुछ भी कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली लिख दीजिए नाइन अपॉइंट टू, क्योंकि इसमें एक्स है ही नहीं, जब एक्स रहता तब तो एक्स का वैल्यू पुट करते ना, तो ये पूरे का वैल्यू यहाँ पे नाइन अपॉइंट टू आ गया, राइट। अब उसके बाद यहाँ पे फंक्शनल वैल्यू निकाल लीजिए एंड एफ ऑफ थ्री, ठीक है। तो जब एक्स का वैल्यू थ्री होगा तो हमें क्या लेना है थ्री के इक्वल, देखो यहाँ पे क्या है थ्री के इक्वल, तो फिर यही लेना है, यहाँ पे लिख दिया नाइन अपॉइंट टू। तो यहाँ पे आप देख सकते हो left hand limit, right hand limit और फंक्शनल वैल्यू तीनों के तीनों क्या है इक्वल है, यानी ये फंक्शन क्या है कंटिन्यूअस एट दिस पॉइंट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि therefore limit x tends to 3 minus f of x is equal to limit x tends to 3 plus f of x which is equal to f of 3. Okay, so therefore f of x is continuous, f of x is continuous at x is equal to 3. ठीक है, बात समझ में आई कि नहीं? तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना था। यहाँ पे आपका फोर्थ सब क्वेश्चन भी सॉल्व हो चुका है, देख लीजिए इसका सॉल्यूशन। ओके, ये देखो सबसे पहले यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पूरा लिखना, उसके बाद ये लिखना है। ओके, ये इसका रीज़न है, आप लोग ऐसे डॉट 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 करके दिखा दिया कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखिए इसको, उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं।